South Africa ने t twenty world cup के सुपर एट राउंड में लगातार दूसरी जीत हासिल कर ली है। अफ्रीका टीम ने शुक्रवार को यानी आज डिफेंडिंग चैंपियन England को सात रन से हराया। इस जीत से अफ्रीकी टीम सेमीफाइनल के नजदीक पहुंच गई है। जी हां, दरअसल आज सेंट लूसिया के डैरन सैमी स्टेडियम में England ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी। अफ्रीका टीम की तेज शुरुआत के बाद बीस ओवरों में छह विकेट पर एक सौ तिरसठ रन ही बना सकी। टीम ने पावर प्ले में तिरसठ रन ही बना लिए थे और कोई विकेट नहीं खोया था। क्विंटन डिकॉक के आउट होने के बाद मिडल ओवर्स में बल्लेबाजों ने धीमी गति से रन बनाए। मिलर ने स्कोर एक सौ पचास पार पहुंचा दिया। एक वक्त टीम दो सौ रन तक जाती दिख रही थी। डिकॉक ने अड़तीस गेंदों में चार चौके और चार छक्के की इस मदद से पैंसठ रन की पारी खेली। मिलर ने तिरालीस रनों की उपयोगी पारी खेली। वहीं रन चेज में इंग्लिश टीम ने इकसठ रन पर चार विकेट गंवा दिए थे। यहां से लियाम लिविंगस्टन और हैरी ब्रुक ने बयालीस बॉल पर अठहत्तर रनों की आक्रामक साझेदारी कर जीत की उम्मीदें जगाई। फिर आखिरी तीन ओवर में kagiso rabada, Marco Jansen और एनरिक नॉर्टिया ने किफायती गेंदबाजी करके England को बीस ओवरों में एक सौ छप्पन पर रोक दिया। तीनों ने मिलकर अठारह बॉल पर पच्चीस रन डिफेंड किए। ब्रुक ने सैंतीस बॉल पर तिरपन और लिविंगस्टन ने सत्रह बॉल पर तैंतीस रन बनाए, लेकिन टीम को जीत नहीं दिला सके। क्विंटन डिकॉक का पैंसठ रनों की तेज तरार पचास के बाद अपने गेंदबाजों और फील्डर्स की दमदार कैचिंग के बूते South Africa ने England को रोमांचक मैच में हरा दिया। ये सुपर एट राउंड में प्रोटियाज टीम की लगातार दूसरी जीत है। इसी के साथ South Africa सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के बेहद करीब पहुंच चुकी है। England को आखिरी ओवर में जीत के लिए चौदह रन चाहिए, लेकिन एनरिक नॉर्जे की पहली ही गेंद पर मार्करम ने सेट बल्लेबाजी हैरी ब्रुक का लाजवाब कैच लपक कर बाजी पलट दी। आइए जानते हैं South Africa की लगातार छठी जीत के बारे में। England ने सुपर एट राउंड के पहले मैच में वेस्टइंडीज को हराया था। अब दूसरे मैच में उसे खुद हार का सामना करना पड़ा। England का आखिरी मैच एसोसिएट टीम और पहली बार टूर्नामेंट में खेल रही अमेरिका टीम से होगा। यहाँ पर डिफेंडिंग चैंपियन टीम के जीतने के चांस ज्यादा होंगे, यानी England की सेमीफाइनल की उम्मीदें अभी पूरी तरह खत्म नहीं हुई हैं। इस मैच में England के लिए हैरी ब्रुक ने तिरपन रनों की पारी खेली और लियाम लिविंगस्टन ने तैंतीस रन का योगदान दिया। दक्षिण अफ्रीका के लिए केशव महाराज और kagiso rabada ने दो दो विकेट लिए। इकतीस साल के विकेटकीपर बल्लेबाज डिकॉक ने अपने पैंसठ गेंद की पारी में चार चौके और इतने ही छक्के जड़े। क्रीज पर उनकी मौजूदगी के दौरान दक्षिण अफ्रीका लगभग दस की रन गति से रन बना रहा था, लेकिन उसके आउट होने के बाद England ने मैच में अच्छी वापसी की। इस दौरान England की फील्डिंग कमाल की रही। डिकॉक के अलावा दक्षिण अफ्रीका के लिए सिर्फ डेविड मिलर ही तेजी से रन बना पाए। उन्होंने अट्ठाईस गेंदों में तिरपन रनों की पारी खेली। डिकॉक ने दूसरे ओवर में मोइन के खिलाफ चौका और छक्का लगाने के बाद आर्चर की लगातार गेंदों पर दो छक्के और चौके लगाकर हाथ खोला। पारी के इस चौथे ओवर में रीजा हेंड्रिक्स ने भी चौका लगाया, जिसे दक्षिण अफ्रीका ने इक्कीस रन बटोरे। डिकॉक ने बाईस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया। रीजा हेंड्रिक्स ने पच्चीस गेंदों में उन्नीस रन, हेनरिक क्लासन ने तेरह गेंदों में आठ रन, डेविड मिलर ने अट्ठाईस गेंदों में तिरालीस रनों का योगदान दिया और ऐसे ही South Africa ने ये मैच जीत लिया है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहें cricket kesari.